गुड मानिक इस्टुडेंट मैं गुड दूसर आप सभी के इस वीडियो में शागत करता हूँ बच्चों आज मैं एक्सरसाइज ये 6A लेकर आया हूँ ठीक है जिसका कुश्चन नमबर 1 and 2 ये तो मैंने पिछली वीडियो में बना के डाल दिया हूँ अगर आप उस वीडियो को ना देखे हूँ तो प्लीज जा करके वहाँ पर उसको पहले देख लें वहाँ पर सभी चीज मैं बेसिक से बताया हूँ आज मैं कुश्चन नमबर क्योंकि 1,2 हो चुका है तो थिर से स्टार्ट करेंगे तो चली स्टार्ट करते हैं लेकिन स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें और बेल आइकन की बटन को अवर्च दबाएं तक कि हमारे द्वारा जीतने भी बीडियो बनाय जा रहे हैं वो सीधे आप तक पहुंच सकें तो चली स्टार्ट करते हैं कुश्चन नंबर 3 और देखते हैं क्या है देखें कुश्चन नंबर 3 में लिखा है लिखा हुआ है कि एक जो है स्क्वाइर है उसका रेडियस जो है हो कितना बढ़ रहा है तो यह पूच रहा है कि आगर जो शाइड है वो बही देखें किसका बात हो रहा है इस्कॉाइर की तो कर जो शाइड है वो 3 सेंटी मिटर पर सिक्ड अगर बढ़ रहा है तो बताएए find the rate of increasing of its perimeter तो यह बताना है कि इसका perimeter की increasing rate क्या होगी जब square का जो side है वो 5 cm हो ठीक है तो यहाँ पर पहली बात तो perimeter और square की बात चल रही है तो चलो पहले लेट कर लेता हूँ कि square को किसे radius को किसे define करें और perimeter को किसे define करें तो चलिए यहाँ पर पहले यही काम कर लेते हैं तो यहाँ लिखते हैं क्या यह question number 3 है let देखिए x and p be the be the side of side and लिखिए side and perimeter perimeter of square of square okay respectively respectively ठीक है यह माल लेता हूँ कि जो square है उसका जो side है वो x है और perimeter जो है वो p से define किया गया है clear होगी नहीं हो गया अब यहाँ पर देखिए given में क्या है given में कह रहा है कि जो इसका side है वो किस rate से बढ़ रहा है increasing decreasing अगर rate की बात कहें आपसे थे के increasing rate यह decreasing rate तो आपको d upon dt उसके सामने लगा देना जिसके बारे बात हो रहा हो और यह भी आपका a है और वहाँ पर आपसे कह दे जाए कि इसकी increasing rate आप बताईए decreasing rate तो इसका मतलब आपको क्या बताना है वाँपर da upon dt ठेक है s कहीं लिखा है कहा कि इसका increasing rate या decreasing rate बताईए तो इसका मतलब क्या है S के बारे में पूछ रहा है तो D S upon D T आपको लिखना है तो यह बाते आपको समझ में आ गया हो और इस बारे में मैंने जो है पहली जो वीडियो है 1, 2 आला इसका कुशन नमबर उसमें हमने इसको बहुत अच्छे से वहाँ पर समझा के डाला है वहाँ अगर ना देखे हो तो उस वीडियो को जरूर देखें आप ठीक है तो यह बाते हैं आपके समझ में आ गया होगा कि गिबन में क्या दिया है यह दिया है कि जो इसका साइड है किसका स्कॉयर का वो 3 सेंटी मीटर पर सेकंड की रेट से क्या हो रहा है लेकिन पॉस्टिव लिखनी की जोरत नहीं होती है तो यहाँ पर चलिए एक बात तो किलियर हो गया और आपको निकालने का क्या है इसमें तो फाइंड आपको यहाँ पर पूछ रहा है कि भई अगर यह बढ़ रहा है मतलब यहाँ पर पैरी मीटर की भी आपको बताना है क्या रेट ही बताना है तो इसको भी हम लिखेंगे DP अपॉन DT ये पूछ रहा है जब साइड कितना दिया है बताइए जब साइड यहाँ पर लिखा हुआ है सिरिम मैंने उसको लिखा भी तो चलिये start करते हैं लगाने के लिए अब यहाँ पर देखते हैं क्या होता है लिखेंगे be no date हमको पता है हम जानते हैं क्या जानते हैं भई हमको ये पता है कि perimeter of square square जो है उसका जो perimeter होता है वो 4 into side होता है और मैं इसको देखे perimeter को हम define कहे किसे किया है, P से किया है और 4 into side, side को कहे X है, तो 4X हो गया तो चलिए इसका differentiation करते हैं with respect to T, तभी तो हमको D upon dt मिलेगा, तो चलिए आ जाएगा क्या ये, DP upon dt, और यहाँ पर देखे क्या है, 4, और X की जगा हो जाएगा, DX upon dt तो भाई देखे, 4 तो आपका लिखा ही है, DX upon dt की वेलू यहाँ पर 3 लिखा है तो 3 लिख दिया, 3, 4, जा 12 अब यहाँ पर देखे, unit लिखेंगे, तो perimeter का unit आप तो जानते हो, centimeter में है तो centimeter में होगा, T लिखा है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा सेकेंड हो गया, तो आपका आगया 12 centimeter per second आपका answer हो गया, तो क्या यह कुशन समझ में नहीं है, बहुत आसान था यह अब इसके बाद देखे, कुशन number 4 पे पहुंचते है देखे, 4 number में क्या लिखा है, 4 में rate of increasing of its area, its area when the side of square is 10 centimeter, आपकी बाद देखे, यहाँ पर side और square के बारे में आगे अपकी वाले कुशन में, इसके पहले वाले में देखे, इसमें क्या था, side और perimeter में था, तो सेम यहीं काम करेंगे, बस क्या है, किस देखे लिखा, जैसे लिखा हूं मने क्या, let x and p, p की जगा पे, चुकि square, यहाँ पर area के बाद हो रही है, तो a कर दीजिए, let x and a be the side of, side and area आप लिखना पड़ेगा, perimeter की जगा, क्या लिख देखे आप, area of square respectively, और given में देखे, क्या कह रहा है, किसमें यह कह रहा है, कि जो the side of i square is increasing at a rate of 4 cm per second, और पहले वाले में कितना था, 3 था, तो यहाँ 3 लिखें, अपकी वाले में 4 cm आ गया, ठीक, इसमें क्या पूछ रहा है, कह रहा है, तब area किस rate से बढ़ेगा, तो मतलब क्या हो गया, da upon dt पूछ रहा है, और यहाँ पर देखिए, जब side इसमें भी 5 था, इसमें side कितना दिया है, 10 दिया है, ठीक, आप देखिए, सब कुस तो वही है, ठीक, यहाँ पर बात कर रहा है area के बारे हैं, तो यहाँ लिखेंगे area लिखेंगे, area आप square square to, क्या जानते हैं हम लोग, side के square होता है, और area को काई से लिखते हैं, a से, और side square का मतलब है कि यहाँ x है side को माना है ना अपने, तो यहाँ x square हो गया, तो चलिए अब इसका differentiation किया जाए, तो जब इसका differentiation करेंगे, तो d, a upon आपका हो गया dt, और यहाँ पर देखें, 2 आगया जाएगा, तो 2x हो गया, कि नहीं, पहले square को होगा ना, तो 2x हो गया, जब x करेंगे, तो d, x upon dt हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर देखें, ध्यान दीजेगा क्या हो जाएगा यहाँ पर देखे 2 तो लिखा है X की जगा पर यहाँ पर देखे क्या लिखा है X की जगा पर यहाँ पर लिखा है और DX अपान DT की जगा 4 लिखा है तो देखे 4 तेंजा 42 जा 80 80 आ गया कितना गया यह 80 आ गया कि नहीं आ गया और ये 80 क्या है चुकि area है area two dimensional होता है तो यहाँ पर centimeter square two dimensional में square गया और time लिखा है तो time तो आपका second ही होगा तो कुल मिला करके यह देखे second question number यह आपका four complete हो गया तो बताए four number question में कहीं से आपको किसी प्रकार से दिक्कत हो रही है बिल्कुल नहीं हो रही होगी आपको एकद of increase of the radius of an air bubble is 0.5 centimeter per second मतलब लिखा है कि एक air bubble है ठीक जिसका radius जो है 0.5 centimeter per second क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है तो लिकाना क्या है find the rate of increase of its volume तो इसका volume किस rate से बढ़ेगा जब क्या लिखा when the radius of air bubble is two centimeter जब radius air bubble का two centimeter हो तो इसका volume किस rate से बढ़ेगा तो चलिए इस कुस्षन को लगाते हैं और इसको क्या कर दे रहा हूं मिटा दे रहा हूं ठीक है तो यहाँ पर देखिए क्या होगा इसमें बहुत आसान सा कुस्षन हम लगा रहे हैं कुस्षन नमर 5 पे पहुँच गए है ठी जान दीजेगा यहाँ पर बात हो रही है पाफ फिप नमर में रेडियास और वैलूम में बात हो रही है तो रेडियास और वैलूम ही यहाँ पर लिखेंगे लेट गुबारा ठेक बबल मैंज अब यहाँ पर आव रिस्पेक्टिविली रिस्पेक्टिविली किलियर हो गया और अब यहाँ पर चलिए तो बात तो किलियर हो गया कि बात हम इसमें कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर लिख दिया अब देखें गिबन में क्या है गिबन में इ 0.5 cm per second की rate से बढ़ रहा है तो मतलब इसमें radius बढ़ रहा है तो मतलब DR upon DT जो है वह 0.5 cm per second इसका मतलब यह हुआ कि एक second में 0.5 cm बढ़ रहा है काउन radius बढ़ रहा है क्योंकि इसके सामने plus है या कोई sign नहीं लिखा है तो इसका मतलब इसे हाँ पर क्या होगा प्लस होगा अगर यहीं पर मैं माइनस लिख देता तो यह negative हो जाता इसका मतलब यह घट रहा है decrease करने लगता है आप radius क्लियर हो गया नहीं हो गया और आपको निकालने का क्या है भई यहाँ पर आप निकालोगे किसको यहाँ पर कह रहा है कि किस rate से अगर एक चीज यह भी आप समझ लिजे कि कभी भी जब कोई भी माली जे बबल है जैसे माली एर बबल है आगर उसका radius बढ़ रहा है तो उसका volume भी बढ़ेगा भई बढ़ेगा भई कोई चीज अगर बढ़ा हो रहा है तो उसके बाकी चीजे भी तो बढ़ी होंगी नहीं उसमें तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा यहाँ पर पूछ रहा है कि जो volume है वो किस rate से बढ़ेगा तो मतलब dv upon dt पर कि आपको सुना भी दे रहा हूं ठीक है चुकि हमारा board है छोटा ठीक बड़ा board है नहीं इसलिए हम यहाँ पर कुछन लिखते हैं तो फिर जगा जो है वहाँ पर ज्यादा घिर जाता है ठीक है तो चलिए start करते हैं लगाते हैं और यहाँ पर हम जानते क्या है बी नो द होता है तो अब यहाँ पर हमारी बात समझेगा अगर is spherical है तो यहाँ पर क्या लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे volume of volume of air bubble equal to 4 upon 3 pi r cube वही जब आगर ये spherical होता है तो volume का formula तो spherical है वाला लगेगा ना इसमें तो मैंने लगा दिया है यहाँ पर और volume का formula हमको पता है कि यह होता है volume को कैसे लिखे हैं वी से तो v equal to क्या आगया 4 upon 3 pi r cube अब चलिए इसका क्या करते हैं differentiation करते हैं with respect to t तो चलिए differentiation जब करते हैं इसका तो क्या आएगा dv upon dt और यहाँ पर 4 upon 3 pi यह तो आपका constant है इससे कोई आपको मतलब नहीं अब पहले r cube पे पहले power का करोगे power के क्या हो जाएगा 3 आगे चला जाएगा और इस पे power 2 हो जाएगा और जब r का करेंगे power के तो हो जाएगा d r upon dt हो गया अब यहाँ पर देखे क्या जाएगा dv upon dt और यहाँ पर देखे 3 से 3 कट गया तो आपका 4 pi बचा r square बचा और यहाँ d r upon dt बच गया बोलो यहाँ तक समझ में आ गया है नहीं आ गया अब यहाँ पर एक काम करिए 4 लिखा है pi भी लिखा है r की value यहाँ पर क्या दिया है बताइए r की value 2 cm दिया तो 2 cm है तो 2 का square हो गया और d r upon dt बचाएगा 0.5 है तो यहाँ पर देखे कितना जाएगा 2 2 जा 4 तो यहाँ पर आपका देखे 4 हो गया यहाँ पर 0.5 और यहाँ पर लिखे यह तो लिखा है और 4 5 जापका 20 हो जाएगा यहाँ पर कि 20 में मतलब 2 हो गया ना टोटल भाई एक नंबर के बाद आप लगाओ के point तो 2 ही हो गया और 2 4 जाए कितना हो गया 8 आ गया तो 8 pi आपका आया लेकिन चुकि volume है volume आपका 3 dimensional होता है इसलिए आप पर cube लग जाएगा और upon में क्या लिखा एट्टी लिखा भई क्योंकि पहले इसका unit लिखते है तो volume का आपका आपने पढ़ह होगा unit क्या होता है centimeter cube होगा अगर centimeter में है तो और time second में चल रहा है तो time तो आपका second ही रहेगा तो इसका मतलब क्या हुआ है इसका मतलब यह हुआ कि जो क्या कहते हैं कि volume है कि इसका air bubble का वो 8.5 centimeter cube पर second की rate से क्या कर रहा है बढ़ रहा है तो बच्चों अगर ये वीडियो आपको अच्छे समझ में आ गया है तो please channel को subscribe करें like करें, share करें और bell icon की बटन को अवस्थ दबाएं ताक कि हमारे वीडियो के link आप तक सीधा पहुँचे Thank you